तो साथियों, आप Stock Market से संबंधित बड़े से बड़ा COURSE ले लीजिए, बड़े से बड़े ट्रेनर से सीख लीजिए, लेकिन आज जो Concept मैं आपको सिखाने जा रहा हूं, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि मैक्सिमम कोर्सेज में आपको ये Concept नहीं मिलने वाला है। मैक्सिमम ट्रेनर्स को ये Concept पता ही नहीं है। वॉरेन बफेट साहब ये Concept सालों से इस्तेमाल कर रहे हैं और उन्होंने इस Concept से करोड़ों रुपए बनाए हैं। और आज के इस वीडियो में मैं आपको ये जो Concept है एकदम सरल तरीके से समझाने वाला हूँ। मुझे भी समझने में कम से कम चार पांच बार इस, इस Concept को पढ़ना पड़ा, समझना पड़ा, लेकिन एक बार जब समझ में आया तो दिमाग वाकई में चकरा गया कि भाई ये जो Concept है, इतना सामान्य से दिखने वाला Concept, इतना ईजी सा दिखने वाला Concept इतना पावरफुल हो सकता है, मैंने नहीं सोचा था। तो आज के इस वीडियो में आपको कुछ नहीं करना है, ये वीडियो बस अंत तक देखना है। हो सकता है आपको दो से तीन बार ये वीडियो देखना पड़े, लेकिन देखिएगा जरूर, क्योंकि आज जो आप सीखने वाले हैं वो वाकई में आपके इन्वेस्टिंग करियर को चेंज कर देगा। आपको क्या करना है, नोट्स अवश्य बनाने हैं जो मैं आज आपको बताने वाला हूं, और ये Concept केवल समझना है। बाकी मैंने सारा का सारा प्रोसेस ऑटोमेट कर दिया है Screener की मदद से। आपको केवल डिस्क्रिप्शन में लिंक्स मिल जाएंगे, आपको केवल उस Screener पर जाना है, वो ऑटोमेटिक कंपनीज बता देगा जहां पर ये स्क्रीन वैलिड हो रहा है, जहां पर ये Concept वैलिड हो रहा है। तो आपको सिर्फ ये वीडियो देखना है, लेकिन एक कार्य और करना है, जल्दी से करना है चैनल को subscribe with bell icon. IPO से संबंधित, Stock Market से संबंधित इतने शानदार बेहतरीन वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। इसी आशा के साथ में आज के इस बेहतरीन वीडियो को जल्दी से करते हैं शुरू। तो साथियों, ये जो Concept है, इस Concept का नाम है फ्लोट, और इसको हम एकदम बारीकी से अच्छे से डिटेल में समझेंगे, धीरे धीरे करके आगे बढ़ेंगे। तो गाइज ऐसा है कि अगर कोई बिजनेस है वो शुरू होता है तो उसके अंदर पैसों की ज़रूरत होती है। पैसे से हम क्या खरीदते हैं, हम खरीदते हैं एसेट्स। मान लीजिए कि भाई आप कोई दुकान चालू करते हैं, चलिए रेस्टोरेंट ही चालू करते हैं, तो वहाँ पे आपको किचन का सामान लाना पड़ेगा, टेबल्स लानी पड़ेगी, चेयर्स लानी पड़ेगी। तो क्या वो कंपनी के एसेट्स है कि नहीं है? डेफिनेटली वो एसेट्स है। तो एसेट्स खरीदने के लिए आपको क्या चाहिए? आपको पैसा चाहिए। पैसा कहाँ से आएगा? या तो वो पैसा आप देंगे, जिसको आप इक्विटी के नाम से कहते हैं कि भाई वो पैसा आपका है, आपने आपने अपनी जेब से दिया है या फिर अपने पेरेंट्स से लिया है, अपने दोस्तों से लिया है, उसको हम कह देते हैं इक्विटी। और दूसरा जो तरीका है एसेट्स खरीदने का वो है डेट। आप बैंक के पास में जाएंगे या फिर किसी से कर्जा लेंगे कि भाई चलिए आप मुझे एक साल के लिए ये पैसा दीजिए और यहाँ पर मैं आपको छः परसेंट, सात परसेंट, दस परसेंट के हिसाब से क्या दूंगा, आपको इंटरेस्ट दूंगा सालाना। तो यहाँ से आप वो एसेट्स खरीदेंगे। ये दो ही तरीके तो आपने सीखे हैं आज तक, इक्विटी एंड डेट। डेट को आप लायबिलिटी भी कह सकते हैं। लेकिन अगर आप बिजनेस के अंदर डीप जाएंगे ना तो आपको रियलाइज होगा कि एक और तरीका है जिसको हम कहते हैं अदर पीपल्स मनी। सोच के देखिए कि भाई आपका कोई दोस्त है या फिर कोई सप्लायर है या फिर कस्टमर है, वो आपको ये कहता है कि भाई लीजिए आप मेरा पैसा ले लीजिए, इस पे आपको न तो कोई कोलैटरल देना है, जैसे कि हम कोलैटरल देते हैं ना डेट के अंदर, आपको वो पे नहीं करना है, आपको कोई इंटरेस्ट भी पे नहीं करना है, आप बस ये पैसा है ना ये यहाँ से ले जाइए, ना कोलैटरल देना है मुझे, मैं पैसा मांगूंगा भी नहीं, अगर मैं मांगूंगा तो मेरा जो दोस्त है बी वो आपको उतने पैसे दे देगा और आप मुझे मेरा पैसा दे दीजिएगा। तो सोच के देखिए क्या ऐसा कोई बिजनेस हो सकता है क्या? अगर कोई ऐसा बिजनेस हो तो भाई इसमें हमारा जो पैसा है वो तो हमें कम लगाना पड़ेगा ना। मान लीजिए कि भाई एक लाख रुपए की आपको आवश्यकता है एसेट्स खरीदने के लिए, आपकी जेब में पचास लाख रुपए ही हैं, पचास हज़ार रुपए ही हैं, माफ़ कीजिएगा, और बाकी का जो पैसा है आप डेट से लेते हैं। अब मान लीजिए डेट आपको लेना ना पड़े और आपका कोई दोस्त आके बोले कि भाई बाकी के पचास हज़ार रुपये आप ले लीजिए और आपको डेट नहीं लेना पड़ेगा, और मैं ना तो कोई कोलेट्रल ले रहा हूँ ना इंटरेस्ट ले रहा हूँ, मुझे पैसा चाहिए भी नहीं, अगर चाहिएगा तो बी जो है मेरा दूसरा दोस्त वो आपको पचास हज़ार रुपये दे देगा, यानी आप इस पैसे को सर्कुलेट कर पाएंगे। तो इसका मतलब क्या है, हमारा कर्जा कम हो जाएगा। सोच के देखिए कितना डिफरेंट बिजनेस मॉडल है, और रियलिटी में ऐसा बिजनेस मॉडल होता भी है। जब हम मोट की बात करते हैं ना, मोट को आइडेंटिफाई करने के काफ़ी तरीके हैं, ऑलरेडी एक वीडियो बनाया जा चुका है, आप डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो जाके देख सकते हैं। लेकिन मोट को जो फाइनेंशियली आइडेंटिफाई करने का तरीका है वो फ्लोट से होकर गुजरता है, वो होकर गुजरता है ऑपरेटिंग एसेट से, वो होकर गुजरता है वर्किंग कैपिटल से, और यही चीज़ हम आज समझने वाले हैं। वैसे तो मोट स्विचिंग कॉस्ट हो सकती है, मार्केट पावर हो सकती है, आपका मार्केट शेयर हो सकती है, नेटवर्किंग इफेक्ट हो सकती है, लेकिन फाइनेंशियली इसको समझना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। सो I hope आप अभी तक ये तो समझ गए हैं कि इक्विटी, डेट और अदर पीपल्स मनी से हम कर सकते हैं, लेकिन ये अदर पीपल मनी आएगा कैसे? क्या ये लाइबिलिटी नहीं है? और ऐसा कौन मूर्ख होगा जो आपको पैसा देने के लिए तैयार है? बेसिकली वो जो दो मूर्ख है ना, वो हैं कस्टमर्स और प्लस के अंदर जो आपके वेंडर्स हैं, जो सप्लायर्स हैं। सोच के देखिए कि भाई आपका जो सप्लायर है वो आपको ये कहता है कि भाई आप मुझसे माल तो ले जाइए, लेकिन आप जो पैसा है ना वो तीन महीने तक दे सकते हैं, तीन महीने तक आप ये पैसा दे सकते हैं। और आपके जो कस्टमर्स हैं वो कहते हैं कि भाई एक काम कीजिए, आप हमें माल जो है वो तीन महीने बाद दीजिए, लेकिन पैसा जो है वो एडवांस में ले जाइए। अगर कोई ऐसा सा बिजनेस हो, चलिए एडवांस में ही नहीं, आप ऑन the hand ले जाइए, वरना क्या होता है कस्टमर्स थोड़ा सा टाइम लेते हैं कि भाई ठीक है एक महीने बाद पैसा दिया जाएगा, लेकिन हाथों हाथ पैसा दिया जा रहा हो या फिर एडवांस में पैसा दिया जा रहा हो और वेंडर्स को जो पैसा है वो लेट देना है, तो क्या वो बिजनेस कहीं ना कहीं मोट एंजॉय कर रहा है? क्योंकि ऐसा कोई वेंडर क्यों करेगा भाई? कोई वेंडर आपको क्यों तीन महीने का टाइम देगा? जरूर आपके पास में कोई मोट है, और इसी चीज़ को अभी हम फाइनेंशियली समझने वाले हैं। तो बेसिकली अभी तक हमने क्या सीखा है, हमने ये समझा है कि भाई जो एसेट्स है ना उनको फाइनेंस करने के लिए हमारे पास में दो तरीके हैं, या तो हम इक्विटी लेंगे, इक्विटी यानी जेब से पैसा लगाएंगे, या फिर हम लाइबिलिटीज़ का इस्तेमाल करेंगे। लाइबिलिटीज़ में क्या क्या चीज़ें आती है? लाइबिलिटीज़ में चीज़ें आती है जैसे कि डेट, और अभी जो मैं बात कर रहा था अदर पीपल्स मनी की, जिसको आप फ्लोट भी कह सकते हैं। अभी तक आप ये दो चीज़ें ही जानते थे, लेकिन अभी अदर पीपल्स मनी भी है। और अदर पीपल्स मनी जो है वो रियलिटी में लाइबिलिटी नहीं है, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा कि अगर अगला व्यक्ति आपसे पैसा मांग ही नहीं रहा है, अगर मांग भी रहा है तो इस तरीके से मांग रहा है कि किसी और से आपको वो पैसा मिल जा रहा है, तो क्या वो सही में लाइबिलिटी है? वैसे तो बुक्स में दिखाने के लिए वो लाइबिलिटी है, लेकिन वो रियलिटी में लाइबिलिटी नहीं है। यानी दूर से देखने पे तो वो लाइबिलिटी नजर आएगी, लेकिन जब आप पास में जाएंगे, एनालाइज करेंगे, तब आपको वो जो पैसा है वो लाइबिलिटी नजर नहीं आने वाला है। और यही कॉन्सेप्ट है बेसिकली। जो फाइनेंस का बेसिक सा रूल है कि एसेट माइनस लाइबिलिटीज़ क्या होती हैं, इक्विटीज़ होती हैं। देखिए गाइस, मैं इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से आता हूं, तो जब मैंने stock market में प्रवेश किया तो अकाउंटिंग को एकदम बारीकी से सीखा और अपने देसी तरीके से ही याद करने का प्रयास किया है ताकि मैं अच्छे से समझ जाऊं। और कॉन्सेप्ट अगर समझ में आ जाता है तो बाद में तो सब चीज़ें टर्म्स हैं और वो चीज़ें ज़्यादा मायने नहीं रखती है। अब यहाँ पे देखिए, एसेट्स माइनस लाइबिलिटीज़ क्या होती है, इक्विटी होती है। और इक्विटी को जब हम नंबर ऑफ शेयर्स से डिवाइड करते हैं तो हमें क्या मिलती है, बुक वैल्यू मिलती है। और यहाँ पे हम बात करते हैं वैल्यू इन्वेस्टिंग के कॉन्सेप्ट की। अब देखिए किस तरीके से वैल्यू को आइडेंटिफाई किया जाता है। तो मान लीजिए कि आपके जो एसेट्स हैं वो एक लाख रुपए के हैं और आपकी जो लाइबिलिटीज़ हैं वो पचास हज़ार रुपए की है। ठीक है भाई, तो इस हिसाब से जो आपकी इक्विटी निकल के आएगी वो कितनी निकल के आएगी, पचास हज़ार रुपए की निकल के आएगी कि नहीं आएगी? ठीक है भाई, अब आपकी जो इक्विटी है वो पचास हज़ार की है और मान लेते हैं कि एक हज़ार शेयर्स हैं आपकी कंपनी के अंदर, तो इस हिसाब से आपकी जो बुक वैल्यू निकल के आई वो पचास रुपए की निकल के आई। चलिए मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ। अब यहाँ पे लायबिलिटी जो है वो डेट नहीं है बल्कि अदर पीपल्स मनी है। आपने दूसरों का पैसा लिया और रियलिटी में वो लायबिलिटी नहीं है, वो पैसा आप रखिए, आपको उसको देना नहीं है, तो क्या वो रियलिटी में लायबिलिटी है? जी नहीं। और मान लीजिए वो जो पैसा है वो पच्चीस हज़ार रुपये ऐसे हैं। ठीक है भाई, तो इस हिसाब से जो आपकी इक्विटी निकल के आएगी बी केस के अंदर वो होगी एक लाख रुपए माइनस पच्चीस हजार रुपए, जो हो जाएगा करीब पिचहत्तर हजार। और जब आप इसको हजार से डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा पिचहत्तर रुपए। तो रियलिटी में जब आप बैलेंस शीट को दूर से देखेंगे तो इस हिसाब से तो आपकी जो बुक वैल्यू है वो पचास रुपए की है, लेकिन अगर आप वैसे देखेंगे तो आपको ये चीज़ रियलाइज़ होगी कि भाई सेवेंटी फाइव रुपीज़ की हमारी यहाँ पर बुक वैल्यू हो रही है। और इसी चीज़ को अभी हम निकालेंगे, मैं भी आपको निकालना बताऊंगा, उसके बाद में ऑटोमेटेड सब चीज़ें हैं, आपको निकालने के बाद में ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक बार आपको हथियार दे दिया गया, आप समझ गए कि भाई इस हथियार को कैसे यूज़ करना है, उसके बाद में सब चीज़ें ऑटोमेट हो जा रही है। तो बस यही चीज़ अभी आपको सीखनी है, आप बस देखते जाइए, आपको सब चीज़ें धीरे धीरे करके क्लियर होती हुई नजर आएगी। तो साथियों, ये कॉन्सेप्ट सीखने के लिए मैं वॉरेन बफेट साहब के लेटर्स को पढ़ रहा था, जो एनुअल लेटर्स होते हैं ना उनके, मैं उसको एनालाइज कर रहा था, उसको पढ़ रहा था। और वहाँ पे उन्होंने एक काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ बताई है। क्या बताइए, उन्होंने ऐसा कहा है कि भाई कोई भी कंपनी है उसकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है ना, उसका जो प्रॉफिटेबिलिटी लेवल है ना, वो बेसिकली तीन चीज़ों पे डिपेंड करता है। और आप इस चीज़ को नोट डाउन कर लीजिएगा, इसको बार बार पढ़िएगा, जितनी बार पढ़ेंगे कुछ और सीखने को मिलेगा। वॉरेन बफेट साहब ऐसा लिखते हैं कि जितनी बार पढ़ेंगे आपको ऐसा लगेगा अच्छा ये चीज़ तो मैं पिछली बार मिस कर चुका था, अभी जब मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा तब भी कुछ चीज़ें मुझे रियलाइज़ होगी और मैं उन चीज़ों को नोट डाउन करूंगा फिर से। ठीक है भाई, जो पहला पॉइंट है वो ये कहते हैं कि प्रॉफिटेबिलिटी इस चीज़ से डिफाइन होती है कि आपके जो एसेट्स है ना कंपनी के, व्हाट इट्स एसेट्स अर्न, आपके जो एसेट्स हैं वो क्या अर्न करते हैं, यानी आपको रिटर्न ऑन एसेट कितना है, ये क्या ज़्यादा है कि नहीं है।
सेकंड नंबर पे वो कहते हैं डेफिनेटली ये चीज़ तो काफ़ी सही भी है, एसेट्स तो आपके अच्छे अर्न करने ही चाहिए। अगर आपके पास में सौ रुपये के एसेट हैं और अगर आप उससे दो सौ या तीन सौ रुपये के सेल सेल करते हैं तो वो एक अच्छी बात है ना, ज़्यादा सेल करेंगे तो उतनी बढ़िया बात है। मान लीजिए कि दो बिजनेस है ए एंड बी, पहला जो है वो सौ रुपये के ही सेल करता है सौ रुपये के एसेट पे, और दूसरा जो बिजनेस है वो पाँच सौ रुपये के सेल करता है, तो कौन सा बिजनेस बेटर है, आप कौन सा बिजनेस चूज़ करेंगे? आप डेफिनेटली सेकंड बिजनेस को चूज़ करेंगे। सेकंड नंबर पे क्या कहते हैं वारेन बफेट साहब, वो ये कहते हैं कि आप ये बताइए कि आपकी जो लायबिलिटीज़ हैं वो क्या कॉस्ट कर रही है। कहने का तात्पर्य यह है कि अभी हमने किसकी बात करी, अभी हमने बात करी अदर पीपल्स मनी की। लायबिलिटी के अंदर हमारे पास में क्या चीज़ें हैं, या तो हमारे पास में अदर पीपल्स मनी है या फिर हमारे पास में डेट है। डेट जो है वो तो भाई चलिए टेन परसेंट कॉस्ट करेगा आपको, लेकिन अदर पीपल मनी तो आपको कोई कॉस्ट नहीं कर रहा है ना, जीरो कॉस्ट कर रहा है। और ये अगर लॉन्ग है, सस्टेनेबल है, तो ये तो काफ़ी बेहतरीन चीज़ होगी कि नहीं होगी। ये चीज़ मैंने इनके सेकंड पॉइंट से समझी। ये कहते हैं कि भाई आपके जो डेट है वो मिनिमम होना चाहिए, और अगर आप अदर पीपल के मनी से यानी कि फ्लोट से कार्य कर रहे हैं तो भाई कहना ही क्या, यानी आपकी लाइबिलिटीज़ एकदम कम, आपके रिटर्न ऑन एसेट्स एकदम ज़्यादा। और थर्ड पॉइंट पे उन्होंने जो बात बोली है ना, वो तो भाई बार बार पढ़ने के बाद में समझ में आई। वो ये कहते हैं कि आपका जो यूटिलाइजेशन क्या हो रहा है लीवरेज का, यान ध्यान रखिए यहाँ पे उन्होंने लीवरेज की बात की है, उन्होंने डेट की बात नहीं की है। वो ये कह रहे हैं कि ये जो लीवरेज है वो आपका फ्लोट किस तरीके से आप इस्तेमाल कर रहे हैं। देखिए हर बिजनेस में थोड़ा बहुत फ्लोट तो होता ही है, चाहे अभी मैं आपको बताऊंगा आप सब चीज़ें समझ जाएंगे, लेकिन अगर वो फ्लोट ज़्यादा है तो वो फ्लोट आपके तमाम एसेट को यूटिलाइज कर सकता है। देखिए अभी मैंने आपको क्या बताया कि एसेट जो है वो आप या तो इक्विटी से लेंगे या फिर वो जो एसेट है आप डेट से लेंगे या फिर अदर पीपल मनी से लेंगे। ये कॉन्सेप्ट आपने अभी सीखा है, ठीक है भाई। तो क्या सारे के सारे एसेट आप इस अदर पीपल मनी से ले सकते हैं क्या? यही कॉन्सेप्ट हमें समझना है। और अगर अदर पीपल मनी हमारे ऑपरेशंस का सारा कार्य कर दे तो भाई काफ़ी बढ़िया हो जाएगा। कहने का मतलब यह है कि मान लीजिए कि आपका जो रेस्टोरेंट है उसके अंदर जो खाने का सामान आ रहा है वो बेसिकली आपके ऑपरेशन से संबंधित है। अब जो बिजली का खर्चा है या फिर जो टेबल्स वगैरह आपने लगाई है वो चलिए आपके फिक्स्ड एसेट्स हो गए हैं, या फिर जो आपके पास में कैश बचा हुआ है या फिर आपने कोई इन्वेस्टमेंट किया है तो वो तो आपके फिक्स्ड एसेट हो गए ना, वो ऑपरेशन से संबंधित कार्य तो नहीं है। लेकिन अगर ऑपरेशन से संबंधित कार्य सभी के सभी कार्य जो है वो अदर पीपल मनी से हो जाए, आपके सप्लायर के पैसे से हो जाए या फिर वो आपके कस्टमर के पैसे से हो जाए, तो सोचिए कितनी बेहतरीन चीज़ होने वाली है। एग्जैक्टली अब हम वहाँ पे जा रहे हैं। तो अभी मैंने धीरे धीरे करके आपको कॉन्सेप्ट को जो है ना ऊपर की तरफ लेके गया हूँ, लीवर अप किया है। पहले मैंने आपको एक बेसिक भूमिका बनाई, अभी मैंने आपको ये बताया कि वारेन बफेट साहब अपने एनुअल लेटर में क्या बात कहकर कह चुके हैं। ये तीन पॉइंट आप समझ गए हैं। अभी जो तीसरा पॉइंट है, अगर आप अच्छे से समझ गए हैं तो अब आप तैयार हैं अगले फेज़ की तरफ जाने के लिए। अब हम फ्लोट को आइडेंटिफाई करना सीखेंगे। बैलेंस शीट का यहाँ पर हम थोड़ा सा इस्तेमाल करने वाले हैं। हो सकता है कि आपको बैलेंस शीट की टर्म्स के बारे में पता ना हो, आपको ये ना पता हो कि एसेट क्या होता है, लायबिलिटी क्या होता है, फाइनेंशियल एसेट्स, ऑपरेटिंग एसेट्स, इन सब चीज़ों का आपको ज्ञान ना हो। लेकिन टेंशन मत लीजिए, मैं आपको एकदम देसी तरीके से समझाऊंगा।
भावनाएं समझनी आनी चाहिए। वोकेबलरी जो है, जो बेसिकली टर्मिनोलॉजीज़ हैं, वो ज़्यादा मायने नहीं रखती है, उनको ज़्यादा महत्व देने का मेरा कोई भी उद्देश्य कभी भी नहीं रहता है। चलिए अब यहाँ पे हम ये देखते हैं कि हाउ टू आइडेंटिफाई फ्लोट। अब हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? देखिए सबसे पहले ना हम जाएंगे एसेट के पास में, ठीक है। हम एसेट के पास में गए, हम ये देखेंगे कि भाई एसेट कितने प्रकार के होते हैं। देखिए भाई जो एसेट है ना वो बेसिकली मेरे हिसाब से दो कैटेगरी में ही डिवाइडेड है, ठीक है। पहली जो कैटेगरी है वो है फाइनेंशियल एसेट्स की। किसकी है भाई? फाइनेंशियल एसेट्स की है। इसके अंदर कौन सी चीज़ें आती है? इसके अंदर चीज़ें आती है कैश और इन्वेस्टमेंट। ये आपका फाइनेंशियल हुआ कि नहीं हुआ? आपके पास में मान लीजिए कि करंट अकाउंट के अंदर एक लाख रुपए हैं तो वो आपका फाइनेंशियल एसेट है, कभी ज़रूरत पड़ेगी भाई इन पैसों की। मान लीजिए कि भाई आपने दो लाख रुपए जो पिछले साल आपको प्रॉफिट हुआ था उसको इन्वेस्टमेंट में लगा रखा है, आपने कोई बॉन्ड में वो पैसा लगा रखा है या फिर stock market में लगा रखा है किसी फाइनेंशियल एडवाइजर की मदद से, या फिर म्यूचुअल फंड में लगा रखा है, तो वो भी तो एक इन्वेस्टमेंट है कि नहीं है। तो ये हो जाता है आपका फाइनेंशियल एसेट, ठीक है भाई। ये जो एसेट है ना बेसिकली इसका कोई ज़्यादा रिलेशन नहीं है बिजनेस के ऑपरेशन से, डे टू डे ऑपरेशन से। और जो दूसरे टाइप के एसेट होते हैं वो होते हैं ऑपरेशनल एसेट्स, ऑपरेटिंग एसेट्स। चलिए हम इसको ऑपरेटिंग एसेट्स कहते हैं। अब ऑपरेटिंग एसेट्स जो हैं उनके अंदर क्या चीज़ें आती हैं जो आपके डे टू डे चीज़ें होती हैं, जैसे कि इन्वेंटरीज। मान लीजिए कि भाई आपका जो बिजनेस है वो रेस्टोरेंट का है, तो भाई जो मान लीजिए आप पिज़्ज़ा ही बनाते हैं, चलिए भाई अगर आपका पिज़्ज़ा का रेस्टोरेंट है तो जो पिज़्ज़ा का बेस होगा, जो सब्जियां होगी, जो सॉस होगा, उन सब का जो पैसा होगा, जो इन्वेंट्री होगी, वो आपके एसेट हुए कि नहीं हुए? वो आपको रेवेन्यू देंगे कि नहीं देंगे? एसेट क्या है? जो आपको भविष्य में रेवेन्यू देने वाले हैं, जो आपको प्रॉफिट बना के देने वाले हैं। तो कैश डेफिनेटली एक एसेट है, इससे आप भविष्य में पैसा बना सकते हैं, कहीं पे निवेश कर सकते हैं। ऑपरेटिंग एसेट्स है कि नहीं है? इन्वेंट्रीज जब आप वो पिज़्ज़ा बना के देंगे तो अल्टीमेटली वो जो एसेट है वो रेवेन्यू में कन्वर्ट हो जाएगा, इसलिए हम यहाँ पे ये मानते हैं। उसी के साथ में रिसीवेबल्स भी तो आपके ऑपरेटिंग एसेट्स हैं। अब मान लीजिए कि भाई मैं आपके पास में आता हूँ, आपके रेस्टोरेंट पे आके अच्छे से पिज़्ज़ा वगैरह पार्टी करके चला जाता हूँ और आपको ये कहता हूँ कि जो पैसा है वो आपको एक महीने बाद में दिया जाएगा, तो क्या आप यहाँ पे इसको नोट डाउन करेंगे कि नहीं करेंगे? क्या आपकी एसेट पे जाएगा कि भाई ठीक है, आप the wealth magnet sir का पैसा है तो ठीक है मिल जाएगा एक महीने बाद हमें, तो इसको एक काम कीजिए रिसीवेबल में ऐड कर दीजिए, ये हमारे एसेट ही हैं, एक महीने बाद में ये जो पैसा है ये रेवेन्यू में प्रॉफिट में कन्वर्ट हो जाएगा हमारे, ठीक है भाई। तो ऑपरेटिंग एसेट्स हम समझ गए हैं। अब चलिए हम लाइबिलिटी साइड पर चलते हैं। वैसे यहाँ पर गाइस क्या है कि इक्विटी को हम ऐड नहीं कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इक्विटी को भी ऐड कर रहा हूँ क्योंकि अभी जो मैं चीज़ें आपको समझाऊंगा ना वो आप अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है भाई। इसको आप बस एक बार लिखे लिखे रहने दीजिए। लाइबिलिटी में और क्या चीज़ें आती है? और चीज़ें आती है डेट। अगर आपके पास में कोई कर्जा है तो वो लाइबिलिटी है, आपको पैसा चुकाना है। और अगली जो चीज़ आती है उसको हम कहते हैं फ्लोट। और फ्लोट वाली चीज़ें क्या है? Other people's money. यहाँ पे क्या चीज़ें हैं कि मान लीजिए कि किसी कस्टमर से आपको कोई एडवांस मिला है कि भाई आपका कोई हॉल है, मान लीजिए कि भाई आपका कोई बुकिंग का हॉल है, ठीक है। अब वहाँ पे आप शादियों का सीज़न चल रहा है, कोई एडवांस में ही आपको 2 लाख रुपए देकर चला गया कि भाई हमें ये जो हॉल है या रिसोर्ट है ये हमें चाहिए अगले महीने, अभी से आप एक पैसा ले लीजिए हमारे 2 लाख रुपए। तो एडवांस में पैसा मिला कि नहीं मिला? अब अगले महीने तक आप इस पैसे का कुछ भी कर सकते हैं ना, ये आपका ही तो पैसा हुआ। इसी चीज़ की मैं बात कर रहा हूँ, इसी कॉन्सेप्ट की मैं आपको बात कर रहा हूँ। और सेकंड नंबर पर जो चीज़ है वो है सप्लायर का पैसा। अब शादी होगी भी अगले महीने, सब लोग चले भी गए, उनसे जो पैसा है वो मिल भी गया। सप्लायर को आपने बोला कि भाई देख अभी शादी शादियों का सीज़न चल रहा है तो अभी देख आसानी से तो पैसा देना थोड़ा सा मुश्किल है, एक काम करते हैं कैटरर्स वालों को जो भी आपके सप्लायर्स हैं उनको हम है ना अगले महीने पैसा देंगे, भाई जनवरी में मड़ों के बाद में आ जाना, वहाँ पे आपको पैसा दे दिया जाएगा। तो ये आप सप्लायर को थोड़ा सा डिले कर रहे हैं, ठीक है, समझ में आ रही है चीज़ें। अभी यहाँ से मैं आपको सब चीज़ें क्लियर करने वाला हूँ। तो फ्लोट को हम कैलकुलेट कैसे करेंगे, ये जो तरीका है ना ये समझाने का, ये जो एरो करके ट्री करके ये समझा के मैं आपको ये बता रहा हूँ, आपको अभी याद रह जाएगा। फ्लोट को कैलकुलेट करने के लिए आप लायबिलिटीज़ में से इक्विटी को माइनस कीजिए, आप माइनस कीजिए डेट को, और जो चीज़ बचेगी वो है फ्लोट। तो ये कैलकुलेट करने के लिए इसमें से ये दोनों ब्रांचेज माइनस कर दीजिए। ये ट्री है, ये ब्रांचेज है, ट्री में से दोनों ब्रांचेज गई तो आपको फ्लोट मिल गया। ठीक है भाई, फ्लोट क्या है, liabilities minus equity minus debt. चलिए अब हम ऑपरेटिंग एसेट्स कैसे कैलकुलेट करेंगे। अगेन ये ट्री है, इसमें से मैंने ब्रांच हटा दी। एसेट क्या है, financial assets plus operating assets. Asset में से मैंने फाइनेंशियल एसेट को माइनस किया तो मेरे को मिल गया ऑपरेटिंग एसेट, और यहाँ पे मेरे को फ्लोट मिल गया। अब जिस बिजनेस की मैं बात कर रहा हूँ, अगर जो फ्लोट है वो ज़्यादा है ऑपरेटिंग एसेट से, तो हम ये कह सकते हैं कि कंपनी के जो एंटायर ऑपरेशन है, डे टू डे ऑपरेशन है, वो दूसरों के पैसों से हो रहे हैं। जो उनको एडवांस मिल रहा है, जो उनको सप्लायर का पैसा है, उससे वो इन्वेंट्री भी चला रहे हैं। इन्वेंट्री में पैसा ब्लॉक होता है कि नहीं होता है? अगर कोई टेक्सटाइल का बिजनेस है तो अगर कोई आउट ऑफ फैशन चला गया या फिर लैपटॉप्स वगैरह का बिजनेस है तो वहाँ पे तो इन्वेंट्री बना के रखनी पड़ती है ना। चलिए यहाँ पे पिज़्ज़ा में तो चलिए आपकी इन्वेंट्री एक दो दिन में निकल जाएगी, फ्रेश जो चीज़ें हैं वो निकालनी पड़ती है। लेकिन अगर कोई लैपटॉप बेचता है, कोई टेक्सटाइल का चलिए गारमेंट्स बेचता है, तो वहाँ पे तो इन्वेंट्री में पैसा ब्लॉक होगा कि नहीं होगा। रिसीवेबल्स कुछ कुछ बिजनेस के अंदर तीन महीने के होते हैं, तो यहाँ पर आपका पैसा ब्लॉक होगा कि नहीं हुआ। तो सोचिए अगर आपके एडवांसेज एंड सप्लायर से जो पैसा आ रहा है वो आपके ऑपरेटिंग एसेट को पूरा कवर कर लेता है कि भाई ठीक है, जितना भी दूसरों का पैसा है वो आपका जो पैसा ब्लॉक है उसको कवर कर लेता है। इसका मतलब क्या है कि आपके पास में एक मोट है और आपके जो ऑपरेटिंग एसेट्स हैं, जो आपके ऑपरेशंस हैं, वो फाइनेंस हो रहे हैं अदर पीपल मनी से। अब अब सोचिए जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि एसेट को फाइनेंस करने के तीन तरीके हैं, इक्विटी, डेट एंड फ्लोट। तो यहाँ पर हमने एसेट के एक पार्ट को फाइनेंस कर लिया है दूसरों के पैसे से, और यही कॉन्सेप्ट है जो वॉरेन बफेट साहब ने यूज़ किया था और उन्होंने करोड़ों रुपए बनाए थे। कैसे बनाए थे एक एग्जांपल मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन I hope आप इस चीज़ को समझ गए। अब यहाँ पे एक आप दिमाग दौड़ाइए कि अगर मान लीजिए कि आपको एडवांस नहीं मिल रहे होते, इतने सारे हॉल्स होते हैं कि भाई जो शादी वाले लोग हैं वो कहते हैं भाई देखिए आपको एडवांस तो हम देंगे नहीं, अभी हमारे कहने से बुकिंग ले लीजिए, एक सौ एक रुपये दे दो भाई इनको दो लाख के बजाय। तो यहाँ पे आपको एडवांस नहीं मिलता, तो अगर खूब सारे हॉल खाली होते तो आप यही बोलते हैं ना कि भाई ठीक है, अगर आप एडवांस इतना लेना चाह रहे हैं तो हम नहीं देंगे, हम किसी और के पास में चले जाएंगे। तो यहाँ पर अगर अगर एडवांस कम होते अगर सप्लायर ये बोलता है कि भाई देखिए शादियों का सीज़न काफ़ी ज़्यादा हाई है, अगर आप चाहते हैं कि हम आपके साथ में धंधा करें तो भाई पैसा आपको एडवांस में देना पड़ेगा, वरना हम किसी और के पास में चले जाएंगे, हमारा तो कैटरिंग का बिजनेस काफ़ी बढ़िया चलता है। तो यहाँ पर भी अगर कम होता तो आप ही ऑपरेटिंग का एसेट का पैसा कहाँ से लाते? या तो अपनी जेब से लगाते कि भाई ठीक है 2 लाख रुपए अपने सेविंग्स अकाउंट से डालो, अभी एक काम करते हैं एक बार ये शादियों का सीज़न हो जाए उसके बाद में जब पैसा आएगा कर लेंगे, देख लेंगे। या फिर आप किसी से कर्जा लेते, कर्जा लेते तो भाई डेट आता। अब वो जो डेट है वो देखने में डेट डेट है और वो रियलिटी में डेट है, आपको पैसा देना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे अगर आप दूसरों के पैसे से कर रहे हैं तो आपको फ़ायदा हो रहा है। तो बेसिकली फ्लोट जो है हमें दो चीज़ों से बचाता है। कौन सी है वो दो चीज़ें? वो दो चीज़ें हैं कि आपकी जो जस्ट मिनट गाइस, आपकी जो इक्विटी है उसको बेसिकली डाइल्यूट होने से बचाता है, और इक्विटी डाइल्यूट होने से क्या है, बेसिकली ईपीएस बचता है। ईपीएस क्या होता है? ईपीएस होता है profit after tax divided by number of shares. और अगर कंपनी के अंदर शेयर्स बढ़ जाएंगे, डबल हो जाएंगे, अगर किसी को प्रेफरेंशियल प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट होगा, क्यूआईपी किया जाएगा, तो नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ जाएंगे, तो आपका ईपीएस कम हो जाएगा, और जितना ईपीएस कम होगा उससे ज़्यादा स्टॉक को प्राइस डिक्रीज हो जाएगा। तो वो तो एक बेसिकली वैल्यू डिस्ट्रक्शन है। और अगर आप डेट ले रहे हैं, डेट के अंदर आपको कोई इंटरेस्ट देना पड़ेगा, तो आपका जो पैट है वो कम हो जाएगा, तो अल्टीमेटली आपकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो कम हो जाएगी। और अगर प्रॉफिटेबिलिटी कम हो जाएगी तो अल्टीमेटली आपको आर ओ ई वार ओ ई सब गिर जाएगा और आपका स्टॉक प्राइस भी गिर जाएगा। याद कीजिए वॉरेन बफेट साहब का मैंने आपको क्या बताया था, आपके एसेट्स क्या अर्न कर रहे हैं, आपकी लाइबिलिटीज़ क्या कॉस्ट कर रही है। यहाँ पे आपकी लाइबिलिटीज़ कॉस्ट कर रही हैं तो अल्टीमेटली आपकी प्रॉफिटेबिलिटी कम हो जाएगी। थर्ड नंबर पर क्या पॉइंट बताया था वॉरेन बफेट साहब ने? उन्होंने ये कहा था कि आप यूटिलाइजेशन कैसे कर रहे हैं लीवरेज का। तो यहाँ पे अगर आप इक्विटी से एसेट लेकर आएंगे तो अल्टीमेटली नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ जाएंगे और आपकी अल्टीमेट प्रॉफिटेबिलिटी कम हो जाएगी। तो आप समझे वॉरेन बफेट साहब क्या कहना चाह रहे थे उस एक पैराग्राफ के अंदर। ये जो चीज़ है अगर आप समझ गए ना तो आप ये समझ लीजिए कि आप बैलेंस शीट को एनालाइज करना समझ गए हैं। अब हम थोड़ा सा और आगे चलते हैं। तो अभी तक तो हम इसको थियोरेटिकल देख रहे थे, पेपर पे बात कर रहे थे किस तरीके से हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। और अब मैंने यहाँ पे screener ओपन किया है। screener में मैंने ये ऑलरेडी बना दिया है ये फॉर्मूला आपके लिए, आपको कुछ नहीं करना है, बस ये फॉर्मूला बना बनाया है, नोट डाउन कर लीजिए। ये फॉर्मूला आप स्वयं अपने screener में ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल ऑपरेटिंग एसेट्स कैसे निकालते हैं, मैंने यहाँ पर शॉर्ट नेम दिया है T O A, total operating assets, crores यहाँ पे इसकी यूनिट हो जाएगी। टोटल एसेट्स में से फाइनेंशियल एसेट्स को माइनस करना है, और माइनस कैसे हो रहा है, बेसिकली कैश इक्विवेलेंस और इन्वेस्टमेंट दोनों मिला के क्या हो जाएगा, फाइनेंशियल एसेट। और यहाँ से आप टोटल एसेट्स में जब इसको माइनस करेंगे तो आपको टोटल ऑपरेटिंग एसेट मिल जाएगा। कैसे करते हैं, कैसे बनाते हैं इसको, चलिए मैं बता देता हूँ आपको। बड़ा सिंपल सा कार्य है। ये एम एस टी सी का है ना, चलिए मैं यहाँ पे आऊँगा, एडिट रेशियो पे क्लिक करूँगा। ये बेसिकली एक screener है, यहाँ पे कोई भी आप नाम ऐड कीजिएगा, आप यहाँ पे पहुँचेंगे एडिट रेशियोज़ में आप गए, जैसे ही आप एडिट रेशियो में जाएंगे लेट इट लोड, ठीक है। उसके बाद में आप एकदम नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आएगा can't find the ratio you are looking for question mark, create new ratio, let me create a new ratio. और उसके बाद में क्रिएट न्यू रेशियो पे आइएगा और यहाँ पर ये जो चीज़ें हैं आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए और इसको लिखकर यहाँ पे एंटर करके आप शो प्रीव्यू करके इसको कर लीजिएगा। बहुत ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं फ्लोट को कैसे कैलकुलेट करते हैं हम यहाँ पे।
तो रेशियो का नाम फ्लोट मैंने यहाँ पे दिया है, शॉर्ट नेम नेट फ्लोट कर दिया है और रेशियो यूनिट यहाँ पे अगेन क्रोर्स में है। तो total assets minus equity capital plus reserves plus debt, ये कैसे निकाला मैंने, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए बेसिकली क्या है, इक्विटी प्लस लाइबिलिटी मिला के क्या होता है, टोटल एसेट होता है कि नहीं होता है। अब यहाँ पे मैंने इसको कर दिया है इक्विटी प्लस डेट, लाइबिलिटी को दो भागों में तोड़ दिया, debt plus other people's money is equal to asset, और टोटल एसेट में से मैंने इक्विटी को माइनस किया, डेट को माइनस किया, तो मुझे क्या मिलेगा, अदर पीपल मनी मिलेगा, जिसको हम कहते हैं फ्लोट। तो ये भी बना बनाया है, आपको उसी तरीके से इसको कैलकुलेट करना है, total liabilities minus debt is equal to float, और मैंने यहाँ पे फ्लोट को कैलकुलेट कर लिया है। ठीक है, ये भी आपका बन गया। अब जब आप ऑपरेटिंग एसेट्स को फ्लोट में से माइनस करेंगे तो बेसिकली हम क्या कह रहे थे, हम कह रहे थे कि फ्लोट जो है वो ज़्यादा होना चाहिए ऑपरेटिंग एसेट से, तो हम ये समझेंगे कि उसके पास में एक मोट है। अगर कम भी होता है तो भी एक चीज़ है। मान लीजिए कि भाई दो बिजनेस हैं, दोनों सिमिलर कार्य करते हैं, ए के अंदर क्या है, ए के अंदर ऐसा है कि जो फ्लोट है दोनों के अंदर फ्लोट जो है वो कम ही है ऑपरेटिंग एसेट से, हम ऐसा मान के चल रहे हैं ऑपरेटिंग एसेट ज़्यादा है और फ्लोट कम है, लेकिन ए के अंदर जो ऑपरेटिंग एसेट है वो सौ का है और बी के अंदर भी चलिए ऑपरेटिंग एसेट जो है वो सौ का है, लेकिन यहाँ पे जो फ्लोट है वो अस्सी का है और यहाँ पे जो फ्लोट है वो साठ का है। तो यहाँ पे जो बेटर बिजनेस होगा वो ए होगा, क्योंकि यहाँ पे फ्लोट ज़्यादा है। तो आप इसको इस तरीके से भी कंपेयर कर सकते हैं। बाकी अगर नेट नेगेटिव होता है तो वो सबसे बढ़िया चीज़ है, जैसा कि आप देख सकते हैं ना, total operating asset minus total float, if it is negative then the business has power, it has moat. तो ये भी बना बनाया है, आप स्वयं क्रिएट कर सकते हैं। और उसके बाद में मैंने एक screener बनाया है जिसको मैं पब्लिक कर दूंगा और आप वो screener जाके देख भी सकते हैं। तो हमने यहाँ पे काफ़ी सारे स्टॉक्स पकड़े थे लास्ट ईयर, अगर आपको याद हो IRCTC एक मल्टीबैगर स्टॉक, IEX मैंने आपको बताया था, इसमें हमने मल्टीबैगर पैसा बनाया। इंडिया मार्ट इंडिया मैश, ये जो है बेसिकली इंटरमैश, ये भी एक मल्टीबैगर स्टॉक है। CDSL मैंने आपको बताया था मल्टीबैगर स्टॉक, यहाँ पे कैम्प्स आपको बताया गया था multibagger stock. CE info system ये एक मल्टीबैगर स्टॉक बनेगा, या आप लिख कर रख लीजिए मेरी बात, ये एसेट लाइट बिजनेस मॉडल है, नया नया आईपीओ है, आपको ऑलरेडी बताया था कि इसको होल्ड करना है। C info system will be multibagger, BSE multibagger, NBCC का पोटेंशियल नजर आ रहा है, MCX मल्टीबैगर आगे भी मल्टीबैगर बनेगा। और एक स्टॉक जो मैंने आपको रिकमेंड किया था दिवाली पे, मझगांव डॉक, मेरा फेवरेट, और काफ़ी सारे लोगों ने इस पर पैसा भी लगाया है। ये आप लिख कर रख लीजिए, ये आने वाले एक दो साल के अंदर मोर देन मल्टीबैगर रिटर्न्स आपको देने वाला है। इसके अंदर भी सिमिलर सी कहानी है। और तो इन सब के अंदर अगर आप देखेंगे ना, जैसे चलिए मझगांव डॉक का यहाँ पे आप देखिए, मैंने इसको एकदम कैलकुलेट कर रखा है, तो जो Net Operating एसेट्स है यहाँ पर देखिए आप नेगेटिव है। इसके जो टोटल ऑपरेटिंग एसेट्स है वो करीब सोलह हज़ार एक सौ छः के हैं, फ्लोट है करीब बाईस हज़ार का। सोचिए कितना ज़्यादा अदर पीपल मनी है इस कंपनी के पास में, और यहाँ पर Net Operating एसेट निकल के आते हैं नेगेटिव के अंदर। ये इस कंपनी के लिए बढ़िया बात है, लेकिन यहाँ पर वर्किंग कैपिटल इसका नेगेटिव नहीं है। चलिए मैं यहाँ पे आपको एक दो चीज़ें और समझा देता हूँ, ये थोड़ा सा एडवांस हो जाएगा लेकिन ये समझ लीजिए आप। देखिए साथियों, ऐसा है कि जब विनर्स को आइडेंटिफाई किया गया, चाहे वो एप्पल हो, चाहे वो अमेजॉन हो, या कोई भी बड़ा विनर निकल के आया है, चाहे वो अमेरिकन एक्सप्रेस हो। अमेरिकन एक्सप्रेस में क्या होता था, वॉरेन बफेट साहब ने कैसे पैसा बनाया कि सिक्सटीज़ के अंदर वहाँ पर चेक्स का सिस्टम चलता था। चेक्स का क्या सिस्टम है कि भाई जो कस्टमर्स होते थे ना, पहले से चेक वगैरह साइन करके देते थे और कंपनी को पहले से एडवांस दे देते थे कि भाई जब हम घूमने जाएंगे तो ये जो चेक्स हैं इनको हम क्लेम कर देंगे। तो सोचिए कि भाई आपने क्या किया, आज आप घूमने गए, आज आप घूमने नहीं गए, आपने आज अमेरिकन एक्सप्रेस की सर्विस ली और ये चेक साइन करके दे दिया कि भाई एक हज़ार डॉलर्स डॉलर्स चलिए अब जब भी हम घूमने जाएंगे तो एक हज़ार डॉलर्स हम डायरेक्टली दे देंगे, हमें पैसा ले जाने की ज़रूरत नहीं है। सोचिए कितनी बढ़िया चीज़ है, पैसा नहीं ले जाना, केवल ये चेक लेके जाना है। तो आपने पैसा तो आज दे दिया, अब आप तीन महीने बाद जाने वाले थे लेकिन आपके जो बच्चे हैं उनके एग्ज़ाम आ गए, ठीक है भाई। उसके बाद में तीन महीने बाद वापस जाने का सोचा तो परिवार में कोई शादी आ गई, नहीं जा पाए भाई, ठीक है भाई। बाद में आपने सोचा कि भाई अभी तो तबीयत ख़राब है, आप दो साल बाद में गए, ये चेक वैलिड है, ये चेक आप कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कंपनी के पास में तो एक हज़ार डॉलर काफ़ी पहले आ गए ना। अगर कंपनी के पास में कस्टमर्स काफ़ी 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 ज़्यादा हैं तो एक हज़ार डॉलर ऐसे देने वाले कितने सारे लोग होंगे। तो इससे ये जो कंपनी है क्या करेगी, इन पैसों को रोटेट करती रहेगी, उसके पास में पड़ा रहेगा, अगर लगेगा भाई इस पैसे का करे क्या तो इंटरेस्ट पे डाल देगी, कंपनी के पास में अदर इनकम आ जाएगी। तो समझ रहे हैं ना मेरी बात को मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। बेसिकली यहाँ पे अमेरिकन एक्सप्रेस का बिजनेस मॉडल ऐसे चलता था और वॉरेन बफेट साहब ने इसमें गजब का पैसा बनाया। नॉट ओनली दिस कंपनी, चाहे आप इंश्योरेंस कंपनीज की बात कीजिए, इंश्योरेंस कंपनी ऐसे ही तो चलती है कि भाई आज आप उनको पैसे देते हैं रेगुलर इंटरवल पे, अब आप कामना तो यही करते हैं ना कि भाई मुझे हेल्थ इंश्योरेंस की ज़रूरत ना पड़े, आप कामना तो यही करते हैं ना कि भाई लाइफ इंश्योरेंस जो मैंने कराई है, टर्म इंश्योरेंस जो कराई है उसकी ज़रूरत ना पड़े। तो अल्टीमेटली इंश्योरेंस कंपनी के पास में तो काफ़ी पैसा हुआ कि नहीं हुआ। और वॉरेन बफेट साहब का जो मेजर इन्वेस्टमेंट है वो किस में है, इंश्योरेंस कंपनी में है, और वहीं से ये फ्लोट का Concept आता भी है। तो बेसिकली जब विनर्स को आइडेंटिफाई किया गया तो तीन चीज़ें निकल के आई। पहली जो चीज़ है कि उनके पास में फाइनेंशियल एसेट्स काफ़ी ज़्यादा होते हैं, कैश वगैरह काफ़ी ज़्यादा होते हैं। देखिए एसेट्स के अंदर क्या है, एसेट्स के अंदर है financial assets and operating assets. तो अगर फाइनेंशियल एसेट्स ज़्यादा होंगे तो ऑपरेटिंग एसेट जो है वो रिक्वायरमेंट कम हो जाएगी बेसिकली। तो फाइनेंशियल एसेट्स ज़्यादा होते हैं, कैश वगैरह काफ़ी ज़्यादा होता है। सेकेंड नंबर पर उनके अंदर नेगेटिव वर्किंग कैपिटल होता है या फिर काफ़ी कम नेगेटिव वर्किंग कैपिटल होता है। और उसी के साथ में जो बड़े विनर्स होते हैं उनके अंदर Net Operating Assets नेगेटिव के अंदर होते हैं। तो बेसिकली क्या है, जो लाइबिलिटीज़ है ना उसके अंदर जो हम अदर पीपल मनी की बात कर रहे थे कि भाई आपने डेट को हटा दिया, तो उसके अंदर अदर लाइबिलिटीज़ भी होती हैं, काफ़ी सारी डिफरेंट लाइबिलिटीज़ हैं, चाहे वो डिफर्ड टैक्स वगैरह है। तो बेसिकली नेगेटिव वर्किंग कैपिटल पहली चीज़ है और Net Operating Assets दूसरी चीज़ है। तो अगर नेट वर्किंग कैपिटल नेगेटिव है तो एक बहुत अच्छी चीज़, और अगर Net Operating Assets भी साथ में नेगेटिव है तो और भी अच्छी चीज़, यानी सोने पे सुहागा। बेसिकली जब हम वर्किंग कैपिटल की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं रिसीवेबल्स प्लस आपकी जो इन्वेंट्रीज हैं वो कम है, जो आपको एडवांसेस मिलने वाले हैं, प्लस जो आपको सप्लायर से पैसा आने वाला है। तो ये अगर चीज़ें ज़्यादा होगी तो बेसिकली आपका वर्किंग कैपिटल कम है और यहाँ पे आपकी अदर लाइबिलिटीज़ और अदर एसेट्स भी आ जाते हैं, इसलिए हम ऐसा कहते हैं कि Net Operating Assets जो है वो नेगेटिव होने चाहिए। तो बेसिकली ये जो है मैंने आपके लिए ऑलरेडी screener बना दिया है, तो आपको कुछ करने की आवश्यकता ही नहीं है। आप डायरेक्टली ये जो screener है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये जो screener है आप जाके रन कर सकते हैं और यहाँ पे जो भी कंपनीज आई वो मल्टीबैगर बनेगी ऐसा नहीं है, डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज हो सकती है, लेकिन आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है। देखिए यहाँ पे मैंने थोड़े बहुत फिल्टर्स और लगाए, लेकिन उसके बाद में भी आपको कितने सारे मल्टीबैगर्स मिले कि नहीं मिले? आपको करीब सात आठ मल्टीबैगर यहाँ पे मिल गए ना, तो ये एक अच्छी चीज़ है, आप इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, आगे इस पर कार्य कर सकते हैं। और यहाँ पे एक दो चीज़ें और भी आती है, लेकिन वो समझाना अब बहुत ज़्यादा समय लग गया इस वीडियो के अंदर। कभी आगे समझाऊंगा किस तरीके से इस कॉन्सेप्ट से हम रिटर्न और इन्वेस्टमेंट कैपिटल की तरफ जाते हैं। चलिए कभी इस पर अलग से वीडियो बनाएंगे, R O I C, R O E और आर ओ सी ई पे। मैं यकीन के साथ में कह सकता हूँ गाइस कि मैक्सिमम लोगों को पता ही नहीं है कि भाई ये चीज़ें होती क्या है, इसका सिग्निफिकेंस क्या है। एक समझने वाली जो चीज़ होती है ना, कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है आर ओ ई ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन क्यों होना चाहिए, कौन आर ओ ई को रन करता है, उसका पैट पे क्या असर पड़ता है, जो इन्वेस्टमेंट कैपिटल है उस पर क्या असर पड़ता है और इंक्रीमेंटल कैपिटल पे क्या असर पड़ता है, ये सब चीज़ें अगर आप नहीं समझेंगे तो बस ठीक है नंबर है, आर ओ ई ज़्यादा है तो है, क्यों कम है वो, क्या आगे बढ़ सकता है क्या, यही तो आइडेंटिफाई करना है, फ्यूचर को ही तो आइडेंटिफाई करना है। तो ये सब चीज़ें मैं कभी आपको आगे बताऊंगा। आई होप आप ये कॉन्सेप्ट अभी समझ गए हैं। हमें क्या करना है, बेसिकली उन कंपनीज के पास में जाना है जिनका वर्किंग कैपिटल कम है, वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट कम है और Net Operating एसेट के अंदर वो नेगेटिव के अंदर है। तो ज़रूरी नहीं है जिसके अंदर Net Operating एसेट नेगेटिव नहीं है वो मल्टीबैगर नहीं बनेगी, या जिसके अंदर Net Operating एसेट नेगेटिव है वो मल्टीबैगर बनेगी। बेसिकली हमें यहाँ पर ज़्यादा एनालाइज करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, लेकिन मैंने आपको यहाँ पर यह बताया है कि किस तरीके से आप मोट को या फिर आपके बिजनेस की पावर को फाइनेंशियली समझ सकते हैं। वैसे मोट के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बनाया जा चुका है, आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं। आपको ये कॉन्सेप्ट कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। इस कॉन्सेप्ट को बार बार समझिए। मेरे जो पर्सनल नोट्स हैं वो मैं प्रयास करूँगा कि आपको Telegram पे बता दूँ, और ये जो लिंक है ये सब चीज़ें आपको Telegram पे मिल जाएगी। ये जो इमेजेस हैं जो आपको ऐड करना है वो सब चीज़ें भी मैं आपको Telegram पे दे दूंगा। So make sure you join the Telegram channel, link जो है वो डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में है, कमेंट बॉक्स में है। और अगर डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो अपना free IPO account, free demat account आप Upstox के अंदर ओपन कर सकते हैं, जहां से मैं आईपीओ में पैसा लगाता हूं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो लाइक करके बताइए, और अगर किसी आपके दोस्त ने कोई stock market से संबंधित COURSE लिया है तो उसको वीडियो सेंड कीजिए, उसको ये बताइए कि भाई क्या आपको ये कॉन्सेप्ट समझाया गया था, उसके बाद में आपको ये कोर्सेज लेंगे नहीं, क्योंकि अगर यही कॉन्सेप्ट नहीं बताए जा रहे हैं तो फिर क्या बताया जा रहा है। कुछ कहना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। I be very happy to know अगर आप कमेंट देंगे, अपना सवाल पूछेंगे। आप मुझे मेल भी कर सकते हैं, mail ID the wealth magnet official at the rate Gmail dot com. मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में। Signing off now, thank you very much.